Floating neutral क्या होता है, क्यों होता है और इसकी वजह से हमें क्या-क्या समस्याएं झेलनी पड़ सकती है, यही तुम आज जानोगे इस वीडियो में। तो चालू करते हैं फिर। और अगर यहाँ तक आ ही गए हो तो सब्सक्राइब भी कर दो चैनल को। वो जो लाल बटन, सॉरी, वो जो सफ़ेद बटन है ना, दबा दो उसको, साथ में घंटी भी दबा देना और वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि ऐसा करने से क्या होगा, जो ओजोन लेयर में बड़े-बड़े छेद हो गए हैं ना ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, उनको बढ़ने में मदद मिलेगी। चलो अब तो अगर एक लाइन में इसको एक्सप्लेन किया जाए तो neutral का जीरो वोल्ट पे ना होके किसी और वोल्टेज पे चले जाना, किसी और वोल्टेज पे फ्लोट कर जाना कहलाता है Floating Neutral. ये बात हमें पता होनी चाहिए कि neutral के अंदर जीरो वोल्टेज होता है आइडियल कंडीशन के अंदर। बाकी अगर देखा जाए तो neutral के अंदर लगभग एक से दो वोल्ट होना आम बात है। मतलब अगर तुम मल्टीमीटर का एक पॉइंट अर्थ में लगाओगे और दूसरा पॉइंट neutral में लगाओगे तो तुम्हें वहां पे एक से दो वोल्ट तक वोल्टेज मिल जाएगा, जो कि बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, उसमें कोई भी खतरे वाली बात नहीं है। लेकिन अगर neutral के अंदर दस वोल्ट या फिर बीस वोल्ट या फिर पचास वोल्ट, मतलब इतना हाई वोल्टेज आ रहा है, इसका मतलब तुम्हारे वहां पे Floating Neutral की प्रॉब्लम जो है वो बन चुकी है। अब इससे पहले भी मैंने neutral पे कुछ वीडियोस बनाई हुई है जो कि तुम्हें देखनी चाहिए, तुम्हारा जो सारा डाउट है वो क्लियर हो जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो उनमें मैंने बताया था कि एक स्टार कनेक्शन के अंदर neutral का काम होता है तीनों फेज को बैलेंस करना। मतलब मान लो ये वाला फेज है, ये अलग घर में जा रहा है और बाकी के दोनों फेज ये अलग-अलग घर में जा रहे हैं। तो अगर तीनों घर का लोड बिल्कुल इक्वल है, मतलब जितना करंट इस फेज से उठाया जा रहा है उतना ही इन दोनों से भी उठाया जा रहा है, तो इस कंडीशन के अंदर होगा ये कि neutral के अंदर कोई भी करंट नहीं जाएगा, यानी कि जीरो करंट जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे तीनों फेज पे लोड इंबैलेंस है, मतलब मान लो इस पे हज़ार वोल्ट है, इस पे मान लो नौ सौ वोल्ट है और इस पे ग्यारह सौ वोल्ट है, तो इस कंडीशन के अंदर neutral के अंदर करंट फ्लो करना शुरू कर जाएगा। और वो करंट क्यों फ्लो करता है? ताकि तीनों फेज को बैलेंस किया जा सके। अब ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता कि तीनों फेज पे बिल्कुल इक्वल लोड हो सके, क्योंकि किसी घर में लोड ज़्यादा है तो किसी घर में कम है। और इस कंडीशन में होता यह है कि neutral के अंदर हमेशा कुछ ना कुछ करंट फ्लो करता ही रहता है। अब मान लो इस फेज पे दस घर जुड़े हैं, इस पे भी दस घर जुड़े हैं और इस वाले पे भी दस घर जुड़े हैं, तो यहाँ पे दस दस घरों में जो फेज है वे तीनों अलग अलग जा रहे हैं। लेकिन जो neutral होता है वो सभी घरों में बिल्कुल कॉमन होता है, मतलब यही neutral तीस के तीस घरों में जाएगा। अब क्योंकि तीनों फेज पे लोड बिल्कुल अलग अलग है, इसकी वजह से neutral के अंदर एक नॉन जीरो करंट जाएगा, मतलब उस करंट की कुछ ना कुछ वैल्यू होगी, और वो जो करंट है वो neutral के वोल्टेज को जीरो ना रहते हुए कुछ और कर देगा। और इसी समस्या से बचने के लिए neutral की अर्थिंग की जाती है। ये बात तुम्हें पता होगी, जहां भी तुम्हारा ट्रांसफार्मर होता है वहां पे neutral को अर्थ कर दिया जाता है, ताकि neutral के अंदर जो अभी करंट फ्लो कर रहा है और उसके वोल्टेज को बढ़ा रहा है वो वोल्टेज जीरो हो जाए। क्योंकि जो हमारी धरती है वो एक बहुत बड़ा चार्ज सिंक है, मतलब हम उसको कितना भी वोल्टेज दे दें वो हमेशा जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पे जो Floating Neutral है उसकी समस्या पैदा होती है कमजोर अर्थिंग की वजह से।
जब भी neutral के पास की अर्थिंग कमज़ोर हो जाएगी, मतलब जहाँ भी तुम्हारा ट्रांसफार्मर है वहाँ पे neutral की अर्थिंग की गई है, मान लो यह तुम्हारा यहाँ पे अर्थिंग की गई है neutral की, तो जब भी यहाँ से जो वायर है वो कमज़ोर हो जाएगा। अब ये कमज़ोर किसकी वजह से होगा? मान लो जहाँ भी नट बोल्ट कसते हैं, मतलब अर्थिंग से कोई भी कंडक्टर निकाला और जहाँ पे neutral है वहाँ पे बोल्ट कस दिया, वहाँ पे अगर कोई कार्बन आ गया उसकी वजह से यहाँ पे रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, मतलब जो करंट है वो सही से फ्लो नहीं कर पाएगा। इसकी वजह से जो neutral है उसका मतलब उसमें फ्लोटिंग आ जाएगी, उसका कुछ ना कुछ वोल्टेज बढ़ जाएगा। और ऐसी समस्या जो है हमेशा ज़्यादातर गांव के एरिया में होती है। वहाँ पे जो बिजली है वो कभी कम आती है, कभी ज़्यादा आती है। तो ऐसा होता है Floating Neutral की वजह से। या तो neutral यहाँ पे कमज़ोर हो चुका है या फिर वो पूरी तरह से टूट चुका है। अब Floating Neutral की वजह से क्या-क्या समस्याएं आती हैं? तो पहली समस्या तो यही है कि तुम्हारे घर में जो वोल्टेज है वो फिक्स नहीं रहेगा। मतलब फिक्स वोल्टेज कितना होना चाहिए? 220, 240। मतलब तुम्हारे घर का वोल्टेज अगर इन दोनों के बीच में है तो मतलब बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन यहाँ पे वोल्टेज कभी तो हो जाएगा 250, फिर थोड़ी देर बाद हो जाएगा 180, फिर हो जाएगा 260, कभी 300 भी जा सकता है। उसके अलावा नीचे में मान लो 150 चला गया, कहीं 120 चला गया। यहाँ पे जो वोल्टेज है वो बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस होना शुरू कर देगा। और यहाँ पे ऐसे होगा, मतलब इस वाले फेस पे जो भी घर जुड़े हैं अगर उनका वोल्टेज हाई चला गया, मान लो 300 चला गया, तो यहाँ पे इस वाले घर का वोल्टेज मान लो चला जाएगा 150 और इसका कुछ और चला जाएगा। मतलब यहाँ पे एक फेस का वोल्टेज बहुत ज़्यादा हाई चला जाता है और दूसरे फेस का बहुत ज़्यादा लो हो जाता है। दूसरी समस्या, neutral जो है झटका मारना शुरू कर देता है। आमतौर पे अगर तुम neutral को टच करो तो वो जो है करंट नहीं मारता क्योंकि उसका वोल्टेज होता है ज़ीरो। लेकिन यहाँ पे जब भी neutral फ्लोट कर जाएगा उसका वोल्टेज ज़ीरो ना रह के कुछ और हो जाएगा और neutral भी तुम्हारा झटका मारना शुरू कर देगा। इसके अलावा तीसरी समस्या आ सकती है तुम्हारे सब स्टेशन में। सब स्टेशन में लगे होते हैं सर्किट ब्रेकर्स यानी कि प्रोटेक्शन डिवाइस। तो इस Floating Neutral की वजह से होगा ये कि तुम्हारे जो सर्किट ब्रेकर है अगर कोई भी फॉल्ट आया तो वे इस फॉल्ट को भाप नहीं पाएंगे और तुम्हारी बिजली को काट नहीं पाएंगे। अब इस Floating Neutral का समाधान क्या होगा? तो एक ही समाधान है, जहां पे भी तुम्हारा neutral कमज़ोर है ट्रांसफार्मर के पास उसको मजबूत कर दो। लेकिन ये तुम्हारा काम नहीं है, ये काम है तुम्हारा जो सर्विस प्रोवाइडर है बिजली का उसका काम है। वहाँ पे तुम कंप्लेन करोगे तो ये जो है इसको फिक्स कर देंगे। लेकिन क्योंकि हमें मालूम है कि सरकारी कर्मचारी कितने तेज तर्रार और अपने काम के प्रति कितने जागरूक हैं, इसको लेकर तुम्हें खुद भी उपाय कर सकते हो। वो उपाय ये है कि अपने घर में अर्थिंग करो। मतलब एक तो अर्थिंग होगी तुम्हारे घर में जो कि तुम्हारे स्विच में जा रही है, और एक तुम अर्थिंग अलग से करोगे और उस अर्थिंग से अपने neutral को जोड़ दोगे। इससे होगा ये कि तुम्हारा जो neutral फ्लोट कर रहा था वो बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन में आ जाएगा और जो तुम्हारा वोल्टेज है वो भी लगभग एक नॉर्मल वैल्यू पे आ जाएगा। लेकिन अगर तुम घर में ऐसी अर्थिंग करो तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि जो तुम्हारी मेन अर्थिंग है, अगर तुम्हारे घर में पहले से अर्थिंग की गई है उससे कुछ दूरी पे ही ऐसी अर्थिंग करना, क्योंकि अगर तुमने इनको पास पास कर दिया तो नमी की वजह से एक हो सकती है।